नमस्काल दोस्तों आप देख रहा है क्रियाफ केम यूट्व चैनल जैसे कि आपको डोंसेटी कलेंट की जो कि आपको क्रियाफक कंपशेक्चिक के क्रिती चेक्डेंगे 3 ृपॉ-क्रफ्पण्तछीड यह काफ यह हैं और यह फुल्डी रेपाट्डिक मशिन है मतलब आपको किस टाइप से इसको यूज करना है कौन से प्रोड़क में को कौन सी जाली लगानी है यह सब उसमें डिस्क्रेशन में लिखा हुआ है यह से मतलब को पढ़ने में काफी आसानी होगी और यह होफ़ार है उसका इसमें एक से देड़ किलों आपका मट्रियल लाए इसका दोर खुल के एक बार आप देख लिए अधिक सिकते उतर काफी मतलब बढ़िया कॉलिटी की मशिन देख रही है अंदर से इसका चैंबर देखिए शेफ एन वाला मतलब छे एन वाला इसका मतलब पंक आए अधियो फुल्ली अटोमेडिक मेशीन है इसमें मतलब आप कर सकते हो जैसे मतलब मसाला प्लस आप गेहु पीछ सकते हो गेहु गया दाल हो गई बाजरा जो भी आपको पीछना है वो टूइन वान है यह बकेट है सर दस से पंदरा किलो इसमें आपका मेटल आराम से आ जाता है मतलब आपने उपस वापर में डालते गए यह मतलब चाहेगा आट्मेटिक वाली मशीने सेंसर वाली मशीने जब तक आप मशीन नी करोंगे जब आप मशीन और करोंगे तब इसमें मतलब ट्यून बजएगा आलाम बजएगा कि यह दे सकते हो इसका हो पर यह मसाले को पर है यह मतलब सामने से अटेच्छ करना होता है अगर आपको समझ लो यह हूँ या फिर कोई आइटम करना है तो आपको यह ओपन लगाना है या अगर आपको कोई मसाला करना है मतलब मसाला मतलब सही एटम मिर्ची हल्दी जड़ी तो आपको यह आगे से मट्रिल डालना होता है पर याद रखे कि जब आप वैसे गी एटम करते हो जैसे कड़क में जड़ी बूटी या हल दी इसमें आपको मतलब सबसे बाड़ी जाली उसकरना है क्योंकि अगर आप सबसे बारी जाली कि उसकरोंगे यह क्या दो नंबर की त आप पीछे से मतलब पीछे से जाओ को पर है बड़ा वाला वासे रिपीट करना है दो नंबर जाजी लगाते तब जाके आपको फाइन पॉलम निकलेगा काफी आसान इसको अपरेट करना हूं लेख सकते आप स्क्रीन पर यह कोई भी घर के लेडिज मतलब कैसे हैं घर के मतलब कोहीं भी मतलब अच्छा भी सकता है इस ताइप से डिजाइन की हुई है और मतलब इसमें करेंट लगने का रिक्स नहीं है कुछ नहीं है बुदन बॉड़ी है पुरी इसक्स दे सकते हैं और इसमें आप जाली मतलब इसमें 6-7 प्रकार की जाली आती है यह देखिए इसमें बाजरी गीवक उफ्षन दिया हुआ है इसकाफी मतलब इसे अब जैसे जिसके स्टेट के हो उस उस लाइंग्वेज के साब से अमलब ब्रॉशर चपाते हैं यसे भी यह महाराश्टर में है वीडियो वन रहा है तो यह महाराश्टर में मतलब फुरा ब्रॉशर लि देख सकते हैं चली आपको इसको लगा सकते हो आपको चाली कैसे लगाने है वह मुझा देते हैं इसे आप देख सकते हो यह लुक्त फुलना होता है टो कि अदर में यूआ हम लगा रखी है ंप जाली छाब में लगाने को लिगाना है काफी आसा एशी लगाना अब हैं चालने काफी लगान ये सीच लग जाती जाली और लगाने के बाद आपको पर को लॉक करना है अब देखिए अब हम नों मशीन करके दिखाते है इसकी पावर आपको दिखा देते मतलब 880C में इसका मतलब एक मिनित में 880C बार गोमता है देखिए इसकी स्पीड देख सकते हो काफी स्पीड से गोमता है मतलब प्रॉपर फाइन पॉड़र निकलता है कॉपर वैंडिंग मूटर है आईसा है मारक वाली इसमें मतलब एक सल के आपको कंपनी वारंटी देती है यह हम लोग बस डेमो के लिए आपको बता रहे हैं बाकी आपको यह लॉक करके इस्तमाल में लाना है ऐसे खुले में नहीं लाना है इसको डॉर लगा देना है जैसे पिर आप देख सकते हो आप फाइस्टर निटिंग वादी मशीन है कापी खुबसूरत लग रही है मशीन आप मतलब आपके उपर डिपेंट रहे हैं कादा चोईस का मतलब जी अभी आप देख सकते हैं इसमें कंपनी के आगे आपको प्रोवाइट करवा रही है इसके ट्रॉली है मतलब नीचे आप चक्के लगा सकते हैं इसके मतलब उदर से एक जगा से दूसरे जगा लेके जाना है तो यह होगा इसका कपड़ा जो मतलब आप ब्लोवर से साप करोंगे चेंबर का अंदर का यह डोर है डोर का मतलब जैसे अभी इसको लगावानी है तो यह हैंडल हो गया जो आपको मतलब खोणने बंध करने में मदद करेगा यह अपको लगाना है यह इसका ब्रस हो गया अंदर का ब्रश मतलब जो चेंबर अटा वगर यह मसाला पीसोंगे तो उसको साप करने के लिग उग यह कमपनी के तरफ से मतलब मशिन ठकने का करना है चेंबर से आटावाटा पूरा निकालना है तो हाथ से नहीं जम रहा ब्रस से नहीं जम रहा तभी बुलोवर का अटेच्मेंट लगा के अंदर से साफ कर से